दोस्तों सावन के महीने में औरतों को भूल कर भी ऐसे संदूर नहीं लगाना चाहिए इससे आपके पती के जीवन पे संकटा सकता है और आपके परिवार में भी कलेश बढ़ता है दोस्तों हिंदू धर्म में सुहागिन महिलाओं के संदूर का एक खास महत्व होता है हिंदू धर्म की मानिताओं के अनुसार सिंदूर को सुहागिन महिलाओं का सुहाग का प्रतिक माना जाता है विवा के समय भी सुंदूर दान की विधी का बहुत खास महत्व है इसके बाद ही विवा को संपूर्ण माना जाता है एक बार विवा होने के बाद सभी सुहागिन महिलाओं का सिंदूर लगाना जरूरी है दोस्तों आज के बदलते समय के अनुसार आज कल कई महिलाओं को आपने बिना सिंदूर लगाए देखा होगा लेकिन आपको हैरानी होगे कि हिंदू धर्म में बनाई गई इन परंपराओं के ना केवल धार्मिंग महतो हैं बलकि इनकी संदर में कई व्यज्यानिक संदर भी बताए गई हैं दोस्तों, जो महिलाओं सिंदूर लगाने का पालन अगर नहीं करती हैं, तो ऐसे महिलाओं के पती को कभी भी धन तथा मान सम्मान की प्राप्ती नहीं होती, ऐसे महिलाओं के पती हमेशा बिमारियों से ग्रस्त रहते हैं तो दोस्तो हम जानते हैं सिंदूर लगाने के इन नियमों को जो हर सुआगिन महिलाओं को जानना बहुत जरूरी होता है उससे पहले अगर हमारी दी हुई जर्मकारी अगर आप सभी को पसंद आती है तो प्लीज हमायर चैनल को सस्क्राइब करें और कमेंट में जै माता पारवती जी जरूर लिखें क्यूंकि दोस्तो माता पारवती ही आप सभी को अखंट सौभागवती रहने का वरदान देती है नमबर एक दोस्तो साधी सुदा महिलाओं को सिंदूर हमेशा अपने पैसे से ही खरीद कर लगाना चाहिए किसी दूसरे के पैसे से खरीदा गया सिंदूर अपने माते पर कभी नहीं लगाना चाहिए नमबर दो दोस्तों चाहे कितनी भी बड़ी मजबूरी क्यों ना हो शाधी सुदा महिलाओं को किसी भी दूसरी महिलाओं का सिंदूर अपनी मांग में भरने से बचना चाहिए किसी दूसरी महिलाओं का सिंदूर मांग में भरने से बहुत ही अशुब माना जाता है ऐसा करने वाली महिलाओं के पती धन संबंधित परिशानियों का सामना हमेशा करना पड़ता है पती का काम धंदा सब चौपट हो जाता है ऐसा करने से पती की आयू दिन बदिन घर्टी जाती है नमबर तीन सुहागिन महिलाओं को किसी भी मंदिर से तथा मातारानी की चौकी से उपहार में मिले सिंदूर को अवश्य लेना चाहिए क्यूंकि सास्त्रों में मातारानी के चर्णों से मिला सिंदूर बहुत ही शुब माना जाता है इससे शाक्षात मातारानी का आशिरवाद मिला हुआ होता है इससे आपके पती पर कभी भी संकट नहीं आते इस सिंदूर को अपने मांग में अवश्य लगाएं इससे पती की आयू भी बढ़ती है और धन्य धान्य वृद्धी भी होती है और आपके पूरे परिवार में प्रेम विवहार बना रहता है नमबर चार दोस्तों सिंदूर को कभी भी किसी के सामने नहीं लगाना चाहिए आप जब भी सिंदूर को किसी के सामने लगाते हैं तो आपके पती को नजर लग सकती है और आपका प्यार कम हो सकता है किसी के सामने सिंदूर लगाने से आपके रिष्टे को भी नजर लग चात बगेर नहाए अपने माते पर सिंदूर नहीं लगाना चाहिए सबसे पहले महिला नहा ले अपने मांग में तब सिंदूर लगाएं फिर उसके बाद घर की पूजा पाट करें सिंदूर लगाते समय आप हमेशा अपने पती की लंबी आयू उनकी सफलता के बारे में ही सोचे इससे आपका भाग्य और भी प्रबल और भी शक्तिशाली होता है और मांग में सिंदूर लगाते समय माता पारवती का ध्यान अवश्य कर लें क्योंकि अखंड सौभाग्यवती का वर्दान माता पारवती से ही प्राप्त होता है नमबर छे दोस्तों अगर आप सुहागिन है तो आपको सदैव रंग रूप में ही रहना चाहिए घर में अगर किसी भी तरह का सूतक है या फिर मासिक धर्म या आपके उपर कोई भी मुसीबत क्यों ना आ जाए तो सास्तर कहता है जब तक आपका पती जीवित है तब तक के 365 दिन हर हाल में सिंदूर भरना है मांग में सिंदूर लगाने के बाद महिला अपने आप ही पवित्र हो जाती है नमबर साथ जो महिला है मांग में सिंदूर नहीं भरती वो दरसल अपने पती की मुर्तियों का सोक मनाती है इसलिए माता सीता कहती है कि मांग में सिंदूर अवश्य भरना चाहिए नमबर आठ दोस्तों सिंदूर का गिरना बहुत ही बड़ा अप्षगुन माना गया है इसे लिए सिंदूर बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए सिंदूर को हमेशा सुरक्षित इस्थान पर ही रखे क्योंकि सिंदूर जब गिरता है तो पती पर कष्ट आते है माता पारवती क्रोधित हो जाती है सिंदूर गिरते ही माता रानी से छमा मांगे सिंदूर को हमेशा माती से लगा कर किसी पेड़ की नीचे रख दे सिंदूर में माता पारवती का वास होता है नमबर नौ, मांग भढ़ने के लिए सुखे सिंदूर का ही इस्तमाल करें आज कल मार्किट में कई तरह के लिक्विट सिंदूर भी उपलब्द हैं लेकिन इसे लगाना अच्छा नहीं माना जाता सास्तरों के अनुसार माथे पर और नाक पर जब सिंदूर गिरता है तो उसका मतलब है कि आपको पती आपसे हमेशा प्रेम करता रहेगा नमबर दस, अगर आपसे सुखा सिंदूर सही तरीके से नहीं लगता तो आप अपनी उंगली को थोड़ा सा गीला करके सिंदूर को टच करके माथे पर भी लगा सकते हैं इससे आपका सिंदूर माथे पर नहीं गिरेगा लेकिन एक बात आप हमेशा याद रखें आप जितना जादा हो सके सुखा सिंदूर ही मांग में लगाएं नमबर ग्यारा दोस्तो सास्तरों के अनुसार जो भी सिंदूर को अपने बालों की पीछे छुपा लेती है उसके पती को समाज में मान सम्मान नहीं मिल पाता जिस उचाई को छोना चाते हैं वहां तक पहुँच नहीं पाते और हमेशा असफल ही रहते हैं समाज में तथा रिष्तिदारों के बीच हमेशा छुपे रह जाते हैं इसलिए सिंदूर आप जितना लंबा लगाएं और जितना आगे तक माथे पर लगाएं तो आपके पती का भाग उतना ही अच्छा और प्रबल होगा क्यूंकि दोस्तों सिंदूर चुपाने से माता पारवती का घोर अपमान माना जाता है इसलिए कम से कम थोड़ा सिंदूर आगे माथे की ओर जरूर लगा ले दोस्तों क्यूंकि माथे पर सिंदूर लगाने से कई तरह की शक्तियां जागरित रहती हैं तथा ब्लड शर्कुलेशन कंट्रोल में रहता है। सिंदूर लगाने से आपके खुबसूर्ती में चार चान लग जाते हैं। खुबसूर्ती में निखार और अधिक बढ़ जाता है। ऐसी इस्तरियों का बिना मेकप के भी किसी अपसरा से कम नहीं लगती। नमबर बारा, दोस्तों सास्तरों में पस्ट बताया गया है कि महिलाओं को सदेव ना किसी इधाई पर ही सिंदूर लगाना चाहिए। लेकिन कभी-कभी महिलाएं गलती कर देती हैं, अकसर कई महिलाएं टेड़ी मांग निकालती हैं और वे सिंदूर भी दूसी जगा पर जाता है, वे सिंदूर उन्हें हमेशा सम्हाल कर रखना चाहिए, और जब कोई विशेश कार्य या कोई विशेश पूजा घर में हो तो उस सिंदूर को थोड़ा-थोड़ा सिंदूर आप अपने मांग में जरूर लगाएं, इससे विवा के समय जो आपको विशेश आशिर की डिब्बी में आपको हमेशा एक रुपे का सिक्का जरूर रखना चाहिए, या फिर चांदी का सिक्का रख सकते हैं, बहुत ही शुब और पवित्र माना जाता है, ऐसा करने से आपको माता पारवती का आशिरवाद मिलता है, तथा घर में माता लक्ष्मी का वास होता है, नमबर पंदरा, दोस्तों महिलाएं कई बार बीटी पालर जाती हैं, और वहाँ जो भी महिलाएं या मेकप करने वाली होती हैं, तो ऐसे में वे खुद से आपकी मांग में सिंदूर लगा देती हैं, लेकिन ऐसा करना असुमाना जाता है, ऐसे में आप उन करमचारियों को जानते भी नहीं, उनका अचार वेवार आपको नहीं पता, फिर भी आप उनसे सिंदूर लगवाते हैं, जो की सही माइने में ऐसा करना सही नहीं माना जाता, हमेशा सिंदूर आपको खुद से ही लगाना चाहिए, या फिर अपने पती के हातों से ही लगवाना चाहिए, न इससे आपको आपके मायके की तरफ से बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है और अगर आपके साथ कोई अशुब होने वाला होता है तो वो भी टल जाता है और अगर कुवारी इस्तरी को सपने में खुद को सिंदूर लगाते हुए दिखाई दे तो इसका मतलब है कि उस उसकी शादी उसके मन के नुसार कोई ऐसे वर्से होगी जो उन्हें पसंद हो दोस्तों घर में अगर आपके पती से नहीं बनती या घर में लड़ाई जगड़े या कलेश परेशानिया रहती है तो इस दोसको दूर करने के लिए आप सर्सों के तेल में थोड़ा सा दूर मिलाकर अपनी घर के मुख्य दूर पर स्वास्तिक या फिर उसका चिन बनाएं तो आपके पती का प्यार आपको मिल जाता है और आपके जीवन में हमेशा के लिए सित्यादी का महौल दूर रहता है दोस्तों अगर आप ऑफिश में काम करने वाली महिला है या आप कि सिकम जो आपके मुख्य तेवहार हो या कावर्ड नवरात्री सावन का महीना हर्याली तीज और वट सावित्री वरत जैसे तेवहारों पर मांग में सिंदूर अवश्य भरना चाहिए तथा शादी की सालगीरा पर मांग में सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए ऐसे में आपके पती की आयू लंबी होती है और पती पत्मी में प्रेम बना रहता है पूजा पाट में सिंदूर लगाने से उसका फल आपको और कई गुना प्राप्त होता है दोस्तों अगर आपका भी कामाख्या मंदिर जाएं तो वहां से सिंदूर अवश्य लेकर आएं क्यूंकि क कामाख्या माता की दूआर का सिंदूर माथे पर लगाना बहुत ही शुब माना जाता है मंगल कारे माना जाता है वहां का सिंदूर चमतकारी गुणों से भरपूर है इसे आप अगर आप रोज लगाते हैं तो सदेव आपके घर में खुशिया बनी रहती है और ऐसी आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज कमेंट में जै माता पारवती अवश लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें